जुकाम खांसी, नाक से पानी आना और बलगम बहुत ज़्यादा बनना, आँखों से पानी आना, आँखों में खुजली होना, पूरे शरीर में खुजली होना, कई बार आपको एलर्जीज जैसे सिम्टम्स आते हैं तो आप बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। आपने काफ़ी सारी दवाइयाँ खा ली हैं, allopathic medicines ले ली, आयुर्वेदिक दवाइयाँ ले ली या आपने घरेलू तरीके अपना लिए, लेकिन आपकी allergy से जो संबंधित प्रॉब्लम्स है, परेशानी है, वो ठीक नहीं हो रही है। तो ऐसे स्थिति में आपको करना क्या चाहिए? ये एक साइंटिफिक डेलिब्रेशन है, इस वीडियो में बताई कि सभी जानकारियाँ ऑथेंटिक हैं और बहुत अच्छे तरीके से बलगम के लिए जो मेडिसिन हैं वो भी एक रिसर्च बेस्ड मेडिसिन है और बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है। वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा और हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने से वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाता है, यूट्यूब इसे रिकमेंड करता है, इसलिए लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं आज आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बात करूंगा जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और स्पेसिफिक मेडिसिन है allergy, वो भी ऐसी allergy जो बहुत कम आपको अदर मेडिसिनल सिस्टम में ठीक हो पाती है और ऐसी दवाई है जो घर पर रह कर के आप उसे यूज़ कर सकते हैं, आसानी से यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो अगर किसी पेशेंट को allergy की प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन हुआ है, उसकी वजह से अगर उस पेशेंट का allergy वाला केमिकल जैसे हिस्टामिन है अगर वो बढ़ता है तो उसके कई सारे सिम्टम्स होते हैं। हिस्टामिन बढ़ने की वजह से हमारे बॉडी के अंदर कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। फॉर एग्जांपल, आपके गले में हमारी जो म्यूकस होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, वो हाइपर एक्टिव हो जाती है। साथ ही साथ जो हमारा फेफड़े का जो पाथवे होता है, एयरवे होता है, उसमें भी कई बार दिक्कत आती है, वो भी कई बार कॉन्स्ट्रिक्टेड होने लगता है और आपको कई बार बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, आपके गले में कई बार बलगम बहुत ज़्यादा गिरना स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए? और आगे आपको आंखों में पानी आना स्टार्ट हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, आपको गले का इन्फेक्शन हो जाता है, पीएनडी की समस्या हो जाती है, केवल और केवल हाई हिस्टामिन की वजह से। तो हिस्टामिन जब ज़्यादा रिलीज होता है शरीर के अंदर तो आपको allergy जैसे सिम्टम्स मिल जाते हैं। और जिन पेशेंट्स को ऑलरेडी allergy होती है उन पेशेंट्स के लिए भी ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। हम बात कर रहे हैं हिस्टामिनम के बारे में। हिस्टामिनम 200 पोटेंसी में, अगर 200 पोटेंसी आपको नहीं मिलता है तो 30 पोटेंसी में आप लीजिएगा। हिस्टामिनम यूज करने से आपकी जो प्रॉब्लम्स है, allergy से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है, बहुत आसान तरीके से ठीक हो जाएगी और बहुत अच्छे तरीके से आप उसे ठीक कर सकते हैं।
आपको करना क्या है, जब भी आपको allergy जैसी प्रॉब्लम्स हो, आपकी स्किन पर लाल लाल चकत्ते आ जाते हैं या आपकी स्किन रेड हो जाती है, लाल लाल धारियां आ जाती हैं, जिसे कई बार हम कॉमन लैंग्वेज में आप कहते हैं अर्टिकेरिया, राइट। तो अर्टिकेरिया की जिनको प्रॉब्लम्स है, नाक से हमेशा पानी टपकता रहता है, बहुत जल्दी जुकाम खांसी हो जाता है, टेस्ट कराने पर हाई हिस्टामिन होता है, हाई हिस्टामिन रिजल्ट्स आते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको हिस्टामिनम 200 पोटेंसी मेडिसिन लेनी चाहिए। Allergy की होम्योपैथी के अंदर यह रामबाण मेडिसिन है जिन पेशेंट्स को हिस्टामिन रिलीज होने की वजह से allergy होती है। तो अगर किसी पेशेंट को हिस्टामिन रिलीज होने की वजह से उस मरीज का allergy बढ़ जाता है, allergy का सिम्टम्स बढ़ जाते हैं, तो उस मरीज को हिस्टामिनम 200 लेनी चाहिए। हिस्टामिनम 200 मेडिसिन आपको चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को लेनी चाहिए। इसके साथ में आपको ध्यान रखना है, ठंडी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। जैसे बहुत सारी ऐसी ठंडी चीज़ें होती हैं जिनसे आपकी allergy की प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल, फ्रिज की रखी हुई चीज़ें, अगर कोई व्यक्ति फ्रिज की रखी हुई चीज़ें डायरेक्टली इनटेक करते हैं तो आपको थोड़ी बहुत परेशानी बढ़ सकती है। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी होगी सबसे पहले। दूसरी चीज़, जैसे आ, मार्केट में आपको आइसक्रीम्स मिलती हैं, कुल्फ़ी है या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, आ, उसकी वजह से भी आपकी एलर्जीज की प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है। पहली चीज़ ये ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि अवॉइड करें बाहर जाना। बाहर जाना मतलब कि जैसे कई पेशेंट्स होते हैं जिनको बाहर जाने की वजह से समस्याएं बढ़ जाती हैं। आपने देखा होगा कि बहुत ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो बाहर निकलने पर उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, उनको नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, या उन पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी होने लगती है, उनको गले के अंदर बहुत ज़्यादा बलगम बनने लगता है, तो वो भी परेशानी हो जाती है। पीएनडी होने की समस्या, मतलब पीएनडी अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में हम आपको लिंक पिन कर देंगे, आप वहाँ से पीएनडी समझ सकते हैं। पीएनडी क्या होता है, बार बार मरीज इतना परेशान हो जाता है बलगम से, उसको बार बार गले के अंदर बलगम बनता रहता है। और कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको धूप में निकलने पर परेशानी हो जाती है। तो अगर पेशेंट ऐसे हैं जिनको धूप में निकलने से उनकी कंप्लेंट्स बढ़ जाती है, तो ऐसे पेशेंट को नेट्रम म्यूर लेनी चाहिए। अगर उनकी प्रॉब्लम्स धूप में जाने से बढ़ जाती है तो नेट्रम म्यूर 200 पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर, चार बूंद शाम को पेशेंट लेगा तो बहुत जल्दी उसको रिलीफ मिल जाएगा। अगर किसी पेशेंट को धूप में निकलने पर उनका सिर दर्द स्टार्ट हो जाता है या उनको चक्कर आने लगते हैं, उनको बहुत ज़्यादा हेडेक इतना सीवियर हो जाता है धूप में निकलने के बाद कि पेशेंट सहन नहीं कर पाता है।
नमक खाने की ज़्यादा आदत होती है, पेशेंट बहुत ज़्यादा नमक खाता है, अगर सब्जी में नमक सही है तो पेशेंट ज़्यादा फिर भी ऊपर से एडिशनल में नमक डालेगा, तो ऐसे पेशेंट को नेट्रम म्यूर 200 पोटेंसी में लेना चाहिए, राइट। और नेट्रम म्यूर के साथ में आपको वीकली हिस्टामिनम 200 पोटेंसी लेनी चाहिए, 5 बूंदें डायरेक्ट टंग पर। आप देखेंगे 2 महीने का ऐसा कोर्स कीजिएगा, आपकी allergy से संबंधित सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएगी। और हिस्टामिनम के पेशेंट्स जो थे उनको ध्यान रखना होगा, हिस्टामिन जो रिलीज होने की वजह से कंप्लेंट्स उनकी बढ़ जाती हैं, ऐसी स्थिति में हिस्टामिनम उनको लेनी चाहिए। तो हिस्टामिनम मेडिसिन हमने बताया और नेट्रम म्यूर आपको मेडिसिन बताया जो कि बहुत ही होम्योपैथी के अंदर स्पेसिफिक है, जबकि नेट्रम म्यूर जो मेडिसिन है वो सभी प्रकार की एलर्जीज को कवर करती है। और होम्योपैथी के अंदर साबाडिल्ला, हिस्टामिन, नेट्रम म्यूर और काफ़ी सारी ऐसी दवाइयां हैं जो allergy की स्पेसिफिक मेडिसिन हैं। तो अभी हम बात कर रहे हैं सब हिस्टामिनम के बारे में और नेट्रम म्यूर के बारे में। दोनों मेडिसिन में से अगर आपके सिम्टम्स जिस मेडिसिन से मैच होते हैं वो मेडिसिन आप ले सकते हैं। सावधानियां क्या क्या रखनी है, बाहर अगर आप जा रहे हैं तो मुंह पर कपड़ा लगा कर जाएं, जैसे मास्क है अभी रिसेंटली में, या जो भी आपकी सहूलियत के हिसाब से हो, आप अपना नोज़ थोड़ा सा बंद करके जाएं। बंद मतलब ऐसे नहीं कि आप ज़्यादा टाइट बांध लें जिससे आप सांस भी ना ले पाएँ, उसकी वजह से भी आपकी कंप्लेंट्स बढ़ जाएगी, घबराहट, बेचैनी, पसीना आना, ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती है। वो काम नहीं करना है आपको, हल्का सा, जिससे डस्ट जो है वो आपके सांस के द्वारा नोज के माध्यम से अंदर ना जाए, फेफड़ों के अंदर, जिससे आपको कंप्लेंट्स बढ़े, राइट। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। साथ ही साथ ठंडी चीज़ें आपको नहीं खाना है, ज़्यादा तली भुनी चीज़ें आपको नहीं खाना है। और अगर आपकी कोई पर्टिकुलर मेडिसिन चल रही है तो एक बार पास में किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें कि सर हमें ये वाली दवाइयाँ लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। आपकी 100% जो allergy की प्रॉब्लम्स है वो ठीक हो जाएगी और आसान तरीके से आप समस्या को ठीक कर सकते हैं। कई बार पेशेंट को इन्फेक्शंस हो जाते हैं, कई बार पेशेंट को लंग्स प्रॉब्लम की वजह से भी बलगम बनता है, वो एक अलग कंडीशन होती है जिसमें ट्यूबरकुलोसिस है, निमोनिया है, कैंसर है, फाइब्रोसिस है या सीओपीडी है, कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उसमें भी पेशेंट्स को बलगम बनता है। वो अलग कंडीशन होती है, उनके लिए अलग मेडिसिन होती हैं। अगर आपने हमारी बलगम से संबंधित प्लेलिस्ट नहीं चेक किया है तो आई बटन में हमने पिन किया हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ हमें Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर फॉलो कर सकते हैं, जिससे काफ़ी सारे हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन वहां पर भी हम शेयर करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मैं फिर मिलता हूँ, नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, bye bye.